CSIR का पेपर वन और टू हो गया है और अब तो आंसर की भी आ गई है। दोस्तों, अगर आपका स्कोर ठीक ठाक बन रहा है, जो कि मैंने पहले वाली वीडियो में बता दिया है, तो आपको पेपर थ्री यानी कि आपका जो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है उसकी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और आपने शुरू कर भी दी है, आप स्वयं खुद पढ़ाई कर रहे हैं या किसी कोचिंग संस्थान में भी कर रहे हैं, हमारे पास नहीं कर रहे तो कोई भी बात नहीं, सभी टीचर अच्छे होते हैं, सभी अच्छा पढ़ाते हैं, हमारा ऐसा मानना है। लेकिन चूंकि हम इस क्षेत्र में थोड़ा सा ज्यादा अनुभव रखते हैं और मैं आपको कुछ खास बातें बता रहा हूं इस विषय में। आपका एक गलती, एक बिंदी या एक मात्रा की एक गलती मानी जाती है और उसका अंक कटता है मेरे भाई। क्योंकि अब अगर आप बिंदी नहीं लगाते, मात्रा नहीं लगाते, तो बस यूं मान लो जैसे हिंदी में मात्रा और बिंदी का रोल रहता है, इंग्लिश में इजमार हो जाता बस वहां पे, ठीक है ना। जैसे <clears throat> इजमार की एक अपने आप में गलती होती है, ही के साथ हम केवल इज लगाते हैं, हम आर नहीं लगाते, आई के साथ हम एल एम लगाते हैं, इज नहीं लगाते। बिल्कुल वैसे ही है और है में फर्क होता है, समझ में, की और की में फर्क होता है। चलिए, और लेखन से संबंधित कुछ चीजें मैं आपको बता दे रहा हूं। देखो दोस्तों, बात करते हैं थोड़ा सा, यहां पर मैंने आपकी सुविधा के लिए कुछ लाइनें जुटा रखी हैं, मैं इसको थोड़ा सा अपने अनुसार नीचे कर दे रहा हूं। देखो, जो हमारी वर्णमाला है ना, सबसे पहले मैं आपको वर्णमाला लिख के दिखा रहा हूं, थोड़े से कुछ शब्द मैं लेखनी अपने अनुसार कर लेता हूं एक बार। <clears throat> देखो, जैसे जो हमारी वर्णमाला है, मैं ऊपर लिख रहा हूं, शब्दों की बनावट देखना और ऊपर जो इसके ऊपर शिरोरेखा रहती है, डंडा रहता है, उसका ध्यान रखना है। जैसे मैंने यहां पर लिखा, आपने लिखा अ, तो आप या तो स्लांट लाइन थोड़ा सा इधर टिल्ट कर सकते हैं, या आप शब्दों को इधर टिल्ट कर सकते हैं, या सीधा कर सकते हैं। ये तीन तरह के होते हैं किसी भी शब्द को बनाने के। हर अलग अलग आदमी की अलग अलग आदत होती है। या तो आप इस दिशा में सारे शब्द लिखेंगे, या फिर आप इस दिशा में सारे शब्द लिखेंगे, या फिर आप सीधे लिखते हैं। तो मैं कोशिश करता हूं थोड़ा सा टिल्ट मेरा हो जाता है, आप देखना किधर हो रहा है। तो जैसे हमारी वर्णमाला है, अ लिखा मैंने, तो आ का भी ये पहले वाला जो अक्षर है वो यूं का नहीं बनेगा और हम इसके साथ डंडा लगा देंगे और ऊपर शिरोरेखा का ध्यान रखना है। अब फिर मैंने लिखा, इसको हम क्या बोलते हैं, ई, या फिर छोटी ई भी कह दिया जाता है। इसको क्या बोलते हो, बड़ी ई, या बोलने में इसका उच्चारण लंबा हो जाता है, ई ई ई। अब देखो, उ और उ। <clears throat> आप जब री बनाएंगे तो पहले ऐसे त्रय और फिर ये बन गया री, ए, और ये क्या होता है आई। ए जो है एक मात्रा बनाता है और आई दो मात्रा बनाता है। बात समझ में आ? ओ, औ। ऊपर वाली मात्रा ध्यान देना, कुछ लोग केवल ऐसे कर देते हैं, गलत होता है, ऐसे मोड़ के लिखनी होती है। अंग, और पीछे क्या लिखा हमने? अह। जैसे हम दुख लिखते हैं तो उसमें हम ऐसे लगा लगा देते हैं, समझ में? तो यही वाला होता है। अब देखो जो हमारा ये क्या हो गया स्वर। अब मैंने यहां पर क्या लिखा, जो हमारा वर्णमाला में व्यंजन का भाग है उसमें मैं आपको कुछ शब्द लिख के दिखा रहा हूं, जैसे कि क, ख, ग, घ, और अब ये क्या है, बहुत सारे बच्चे इसको अड़े खाली बोल देते हैं, लेकिन ये इसका उच्चारण क्या है, और कुछ बच्चे इसमें यहां बिंदी नीचे लगा देते हैं, ये होता है अड़े, लेकिन यहां पर आपको ये पीछे लगेगा। और ये इस, इस पंक्ति के अंदर जो पीछे शब्द होता है वह अक्षर होता है, उसके लिए बिंदु का काम करता है। समझ में आया मेरी बात? जैसे देखो <clears throat> इसको मैं हटा दूं, मान लो घ पीछे लिखना है तो मैंने लिखा यहां पर कंघा, और इसके लिए मैं यहां पर मैंने क्या लिखा दिया, बिंदी। तो ये जो पीछे वाला ये वाला है ना, ये, ये यहां पर इस बिंदु का काम करता है। आप चाहो तो इससे भी कंघा लिख सकते हो, आजकल लिखा नहीं जाता, बट मैं भाषा की सुंदरता बता रहा हूं। लेकिन ये हमेशा हलंत के साथ आएगा, ये भी कंघा हो सकता है, है ना। अब ये पीछे वाला अंक की बिंदी का काम करेगा। अब हम अगला पढ़ लेते हैं, च, छ, ज, झ, और यहां क्या पढ़ते इसको? ये। <clears throat> मैं आपको एक और खूबसूरत बात बता रहा हूं। हिंदी में एक अक्षर का वीक और स्ट्रोंग वर्ड होता है, स्ट्रोंग साउंड होता है, सॉरी, जैसे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, इसको छोड़ दो, ए, आई, ओ, औ। अब ऐसे ही <clears throat> क और क का स्ट्रोंग साउंड होता है ख, क, ख। जहां पर क टंग आएगी वहीं पर थोड़ा सा और प्रेशर देकर ख आ जाएगा। और ग, घ, च, छ, ज, झ, ये पीछे आपका अंक की बिंदी बनाने वाला अक्षर होता है। ज्यादा डिटेल में यानी मुश्किल शब्द बोल नहीं रहा हूं जो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। अब ऐसे ही ट और ट को और ज्यादा स्ट्रोंगली बोलेंगे तो क्या हो जाएगा? ठ, ड, ढ, और यहां पर क्या आ जाएगा? अण, त, थ, त, थ, इसका स्ट्रोंग है ये। ऐसे ही द का स्ट्रोंग क्या हुआ? ध, और न आ गया। प और प का स्ट्रोंग क्या हुआ? फ। ब का स्ट्रोंग क्या हुआ? भ, और ये अनुनासिक आ गया। <clears throat> य, र, ल, व। और अब देखना, हाथ थोड़ा नीचे हो सकता है, राइटिंग खराब हो सकती है थोड़ी, यहां पे मैं यहां लिख दे रहा हूं ताकि सीधा रहे। य, र, ल, व। आपका शब्दों की बनावट और शिरोरेखा का ध्यान रखना। श, इसको 21 वाला श बोलते हैं, इसके उच्चारण में फर्क रहता है, और ये भी, इसका भी उच्चारण अलग होता है। और पीछे क्या आया देखो, इसकी भी बनावट पे खास ध्यान देना आपने, कुछ केवल ऐसे लिख देते हैं, गलत होता है, ठीक है ना। और देखो अक्ष, त्र और जय और ये से मिलकर बनता है जय, ज, गे ज्ञानी भी बोल देते हैं, ठीक है ना। दो और लिख रहा हूं, ये और इसके नीचे ये आ जाता है। आपको ये दोनों यहां नजर नहीं आएंगे। तो दोस्तों <clears throat> ये थी वर्णमाला, और आपको इसकी बनावट और इसके ऊपर जो शिरोरेखा है वो, वो बिल्कुल आप जब भी कुछ भी लिखेंगे, जैसे मैंने यहां पर लिखा <clears throat> अमित, तो अगर मैं अमित लिख रहा हूं यहां पर, तो मुझे लिखने के बाद इसका ध्यान रखना है। आपको शुरुआत में थोड़ा सा जोर पड़ेगा, स्लो राइटिंग हो जाएगी, लेकिन जैसे ही आप एक सप्ताह इसका प्रैक्टिस कर लेते हैं आपकी राइटिंग भी सुंदर हो जाएगी। आप अपने साथ तो इस काम को करें ही करें, अपने बच्चों को भी, आने वाली पीढ़ी को भी अच्छा लेखन सिखाएं, अच्छी लेखनी सिखाएं, सच में काम आती है एक अच्छी नौकरी पाने के लिए। चलिए दोस्तों, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं इस तरीके से सधी हुई भाषा के साथ, तो Galaxy Axis Coaching Point की एक टीम, सधी हुई टीम, अपनी प्रबुद्धता, प्रबुद्धता और प्रतिबद्धता के साथ, शब्द फंबलिंग हो गया था, माफी चाहूंगा, आपका इंतजार कर रही है। चलिए मिलते हैं दोबारा से। Galaxy Axis Coaching Point अपने मैप में डालिएगा, Galaxy Axis Coaching Point Sonipat, सीधा आपको पहुंचा देगा Galaxy Axis के द्वार पर, जहां पर आपका इंतजार हो रहा है पेपर जो डिस्क्रिप्टिव है उसकी तैयारी के लिए। अगर आप सच में चाहते हैं कि ये एग्जाम अच्छे से और ईमानदारी से आपका मेहनत के साथ पास हो, तो सीधे चले आइएगा Galaxy Axis Coaching Point. हमारा जो पता रहेगा वो ये रहता है सुभाष चौक सोनीपत, और ये हमारा फोन नंबर है। तब तक के लिए जुड़े रहिएगा, देखते रहिएगा Galaxy Axis Coaching Point का यूट्यूब चैनल और एप्लीकेशन पर। नमस्कार।